डियर एवरीवन, कैसे हो सब? बिल्कुल ठीक ठाक। तो Class 12 स्टूडेंट, अगर आप कंपार्टमेंट कैटेगरी में आते हैं और आपका आरपी लगा है, यानी कि रिपीट इन प्रैक्टिकल्स लगा है, तो आपके लिए ये नोटिस बहुत ख़ास है कि अगर आपको Practical exam देना है फिर से, अगर मतलब आरपी आपके रिजल्ट पे लिखा होगा, RP category में आप आते हैं, तो ये सीबीएसई ने क्लियर किया है कि आपको जिस सब्जेक्ट का Practical exam देना है उसका कंपलसरली आपको थ्योरी एग्जामिनेशन भी देना होगा, यानी कंपार्टमेंट एग्ज़ाम उसका थ्योरी का भी देना होगा। और ये स्कूल का काम है कि ये कंपार्टमेंट सबमिट करे फॉर्म, आपका नेम सबमिट करे स्टूडेंट का कि किस सब्जेक्ट में कंपार्टमेंट एग्ज़ाम देना है और उसका प्रैक्टिकल अगर देना है तो उसका भी व्यवस्था वो करेगी। उसके लिए क्या करना है, स्कूल को ओरिजिनल ऑफिस ऑफिसेज को इन्फॉर्म करेगी कि इन इन बच्चों का, इन स्टूडेंट्स का आरपी लगा है और उनका Practical exam लिया जाएगा। सीबीएसई ने साफ कहा है ऑनलाइन मोड में आपको लेना है। कोई भी स्कूल किसी बच्चे को दबाव नहीं डाल सकता है। ऑफलाइन मोड में Practical exam या InternalAssessment और Project वर्क जो होता है वो सब किसी भी तरह के लिए कोई दबाव स्कूल नहीं बना सकता है, इसलिए आप ध्यान रखें ऑनलाइन मोड में ही होगा। अगर कोई स्कूल आपसे कहता है, आपका आपका स्कूल ही आपको कहता है कि आप ऑनलाइन नहीं आके स्कूल में Practical exam देना है, तो आप उसको ये कर सकते हैं, आप उसके खिलाफ आवाज़ उठा सकते हैं, क्योंकि सीबीएसई का साफ कहना है कि ऑनलाइन मोड में ही Practical exam को लिया जाएगा। उसके बाद आपका मार्क्स दे दिया जाएगा, आपको मार्क्स थर्टी फर्स्ट जुलाई थर्टी फर्स्ट अगस्त तक सबमिट कर दिया जाएगा ताकि आपका आगे का प्रोसेस स्टार्ट हो सके। लेकिन यहाँ पे मेन बात जो था वो, अगर आप RP category में हैं तो आप ये ना सोचें कि सिर्फ Practical exam दे के बच जाएंगे आप, आपको कंपलसरली उसके थ्योरी पेपर का भी एग्ज़ाम देना है। तो ये था छोटा सा अपडेट। नेक्स्ट अपडेट के लिए सब्सक्राइब कर लें चैनल को with bell icon. Chemistry classes के लिए भी ज्वाइन कर सकते हैं आप मेरे चैनल को। तो मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye, thank you, take care, have a nice day.